तो फ्रेंड्स, दिग्गज एफएमसीजी कंपनी Britannia ने अभी फिलहाल आपके लिए एक तोहफा भेजा है और वो तोहफा ये है कि आपको मिलेगा 72 रुपीस का इंटरिम डिविडेंड। 72 रुपीस का जो इंटरिम डिविडेंड है उसके लिए जो रिकॉर्ड डेट है, अगर आपके पास ये शेयर नहीं है तो अगर आपके पास दो दिन पहले, तेरह तारीख के दो दिन पहले अगर ये शेयर होता है यानी ग्यारह अप्रैल तक, तब आप इसके लिए एंटाइटल्ड हो जाएंगे। तो तेरह April is the record date for FMCG company Britannia Industries. तो Britannia इंडस्ट्रीज में जो ये बहत्तर रुपए का जो इंटरिम डिविडेंड मिला है, इसके ऊपर इसके शेयर प्राइस पर अब क्या इंपैक्ट आने वाला है, इसको हम लोग इसके टेक्निकल से जान लेते हैं। फ्रेंड्स, प्राइस पैटर्न इस पर्टिकुलर शेयर का क्या रहा है, आइए इसको देखते हैं। चैनल पर रहे तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, ये है आपके सामने डेली बेसिस का चार्ट। डेली बेसिस का चार्ट जो है ये Britannia इंडस्ट्रीज का आपके सामने है। इसमें मैंने कुछ प्राइस रेंज जो है वो मार्क करके रखे हुए हैं। एक प्राइस रेंज ये है और दूसरा प्राइस रेंज आपके सामने ये रहा। इन प्राइस रेंज के बीच में ये स्टॉक जो है मूवमेंट करते हुए आगे बढ़ रहा है। अब आप देखिए, यहां से इस पर्टिकुलर पॉइंट से मैं इसको मार्क करने की कोशिश करता हूं। इस पर्टिकुलर पॉइंट से ये स्टॉक का लोएस्ट रेंज था, जहां पर कि ये एक बार फिर इसको टेस्ट करता है और ये जो लोएस्ट रेंज है वो है तेईस सौ रुपए का फ्रेंड्स, टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड रुपीज। उसका जो अपर बैंड है इसका वो बत्तीस सौ रुपए के ऊपर है, यानी करीब करीब ये तैंतीस सौ रुपए का बैंड है। अब इसके अंदर जो स्टॉक है वो कितने दिन तक रहता है, अट्ठाईस सौ रुपए से अट्ठाईस सौ की जो ये तेईस सौ रुपए की जो जर्नी है ये अट्ठाईस सौ रुपए तक, तैंतीस सौ रुपए तक ये जाती है। इसके बीच में ये स्टॉक रहता है चौबीस जनवरी दो हज़ार अठारह से फ्रेंड्स, चौबीस जनवरी दो हज़ार अठारह से लेकर के ये स्टॉक रहता है आपको इकतीस, इक्कीस मई दो हज़ार बीस तक, दो साल तक करीब करीब ये आपको ये स्टॉक ढाई साल तक ये इस रेंज में था, यानी बारह सौ तेरह सौ के रेंज में ये स्टॉक था। यहां पर इसके पहले भी ये स्टॉक आप ये देखिए कि तीस अगस्त दो हज़ार अठारह को आया, फिर वो नीचे गया और इस तरह से ये काफी इसको टेस्ट करता है। मतलब जो बड़ी कंपनियों का स्टॉक होता है फ्रेंड्स, तो आप जानते ही हैं कि पर्टिकुलरली एक रेंज में चलते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में उनका जो आप सिनेरियो देखते हैं वो इसी तरह से होता है। तो इस पर्टिकुलर रेंज को स्टॉक ने जब तोड़ा तो वो तोड़ा है जनवरी दो हज़ार बीस में, और उसके बाद इसको एक बेस का फॉर्मेशन बनाते हुए स्टॉक और ऊपर की ओर निकलना शुरू हो गया। यहां से स्टॉक ऊपर की ओर निकलता गया और एक रेंज पर्टिकुलरली ये वाला रेंज जो है वो स्टॉक ने बनाया जो कि पैंतीस सौ रुपए का रेंज था, और इसके दरमियान जो है, इसके दौरान जो है स्टॉक जो है घूमा है। और आप देखिए कि दो हज़ार बीस जून दो हज़ार बीस से लेकर के अब ये जो रेंज है इसको टेस्ट कर रहा है स्टॉक दो हज़ार बाईस, इनफैक्ट मई भी दो साल यहां पर भी टेस्ट कर रहा है। इसका हायर अगर रेंज आप देखते हैं तो इकतालीस सौ रुपए का रेंज है, वो है आपको सितंबर 2021 में आता हुआ नजर आ रहा है। इस पॉइंट पर देखिए सितंबर 2021 में। लेकिन जैसा कि स्टॉक जो लॉन्ग Large Cap Stock होते हैं थोड़ा सा आपको रेंज बाउंड में देखते हैं और फिर उसके बाद ऊपर नीचे करते हुए वो आगे बढ़ते हैं, जैसे कि इस पर्टिकुलर रेंज में था, फिर यहां पर भी उसी रेंज में था, फिर आपके पास आता है ये पर्टिकुलर जो है रेसिस्टेंस का पॉइंट। रेजिस्टेंस का जो पॉइंट आता है फ्रेंड्स, तो उसमें अगर आप देखें तो ये स्टॉक जो रेसिस्ट करता है वो 11 नवंबर वाले वीक में 2022 यहां पर ये रेसिस्ट करके उसके ऊपर निकल जाता है। और फिर उसके बाद एक नया आप देख सकते हैं कि एक नया सपोर्ट लेवल यहां बन चुका है। इस पर्टिकुलर पॉइंट पर एक सपोर्ट लेवल बनता हुआ नजर आ रहा है और ये जो सपोर्ट लेवल है वो बयालीस सौ रुपए के आसपास है, बयालीस सौ तीस रुपए का एक सपोर्ट लेवल है। इसके नीचे का जो सपोर्ट लेवल है फ्रेंड्स वो है चार हजार नब्बे रुपए का। तो चार हजार नब्बे रुपए का सपोर्ट लेवल आप बिल्कुल याद रखिए, थोड़ा सा भी अगर कमजोरी की स्थिति होगी तो स्टॉक जो है वो चार हजार नब्बे रुपए को टेस्ट कर सकता है। जो फिलहाल का जो सपोर्ट लेवल है वो चार हजार दो सौ निन्यानवे रुपए, चार हजार दो सौ निन्यानवे रुपए का जो सपोर्ट लेवल है फिलहाल स्टॉक आपको वहीं पर क्लोज होता हुआ नजर आया हुआ है। और उसके जस्ट नीचे का जो सपोर्ट लेवल है दो चार, चार हजार एक सौ तिरानवे रुपए का। Stock all time high recent में ही क्रॉस किया था स्टॉक ने ऑल टाइम हाई। मैं आपको दिखाता हूं इसको थोड़ा सा नीचे करके। स्टॉक का जो ऑल टाइम हाई है वो इसलिए हुआ क्योंकि इसका क्वार्टरली रिजल्ट बहुत अच्छा आया हुआ था। तो चार हजार छह सौ इक्यासी रुपए, चार हजार छह सौ इक्यासी रुपए ये पर्टिकुलर रीजन में स्टॉक आप देख रहे हैं कि लगातार अपसाइड में हुआ। चार हजार छह सौ इक्यासी रुपए तक स्टॉक जो है वो टेस्ट करके फिर से नीचे रिलैक्स होता हुआ नजर आ रहा है। तो सेवेंटी टू रुपीज का जो ये डिविडेंड है ये एक अच्छा रिवॉर्ड है, इंटरिम डिविडेंड है इनफैक्ट शेयर होल्डर के लिए। तो एक अच्छा पॉजिटिव इंपैक्ट जो है वो आपको शेयर होल्डर्स के लिए एक अच्छी न्यूज निकल करके आ रही है फ्रेंड्स। तो इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स को एक बार देख लेते हैं फ्रेंड्स। जबकि इसके क्वार्टरली रिजल्ट को देखा जाए तब तक आप इसे सब्सक्राइब, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। चार हजार एक सौ संतानवे रुपए का सेल्स फ्रेंड्स यहां पर आपको नजर आ रहा है। चार हजार एक सौ संतानवे रुपए का सेल्स अगर आप देखें दिसंबर 2021 में वो पैंतीस सौ पचहत्तर करोड़ रुपए का था, जो कि सीधे बढ़ के आपको यहाँ पे चार हजार एक सौ संतानवे करोड़ का हो गया। पंद्रह परसेंट की जो मार्जिन थी वो आपकी बढ़ गई, हो गई सीधे उन्नीस परसेंट। तो अच्छा खासा यहाँ पर कंपनी ने परफॉर्मेंस दिया था और उसी का पर, परिणाम आपने देखा था कि कंपनी का जो शेयर था वो ऑल टाइम हाई पर आपको मिलता हुआ जाता हुआ नजर आया। चार हजार छह सौ तक यहाँ पर स्टॉक चला गया था। आपको अगर मैं नेट प्रॉफिट दिखाऊं तो नौ सौ बत्तीस करोड़ रुपए की नेट प्रॉफिट है और दिसंबर की जो नेट प्रॉफिट थी वो थी नौ सौ बत्तीस करोड़ रुपए की प्रॉफिट फ्रेंड्स दिसंबर दो हजार बाईस की और तीन, तीन सौ उनहत्तर करोड़ रुपए की प्रॉफिट जो है वो दिसंबर दो हजार इक्कीस की फ्रेंड्स। तो उस हिसाब से यहां पर अच्छा खासा यहां पे कंपनी ने परफॉर्मेंस दिया और उसके बेसिस पर आपको ये पर्टिकुलर जो शेयर था ब्रिटानिया का वो मार्केट में परफॉर्म करने में सफल रहा। वैसे आप जानते ही हैं सभी लोग कि एफएमसीजी स्टॉक्स जो है वो बड़ी ही धीमी गति से चलते हैं, चाहे वो एचयूएल की बात करें या फिर डाबर की बात करें या फिर आपको मैरिको की बात करें, ये सब स्टॉक बहुत बहुत ही ज्यादा धीमे गति से चलने वाले स्टॉक हैं। तो कभी-कभी मोमेंटम आपको दिखाई दे, दे जाता है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, डिविडेंड हो या फिर बोनस हो या फिर जो है स्टॉक स्प्लिट हो, ये सारी चीजें जो भी होती हैं वो कॉर्पोरेट एक्शंस में होती रहती हैं और स्प्लिट वगैरह जो भी चीजें होती हैं सब कॉर्पोरेट एक्शन का पार्ट होती है। बेसिकली आपको डिसीजन लेना होता है कि शेयर की प्राइस का लेवल क्या है, यानी कंपनी चाहे कितनी भी बड़ी हो और चाहे कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, आपको उसके प्राइस को जरूर देखना चाहिए कि क्या वो बहुत ज्यादा प्राइस में हीट तो नहीं हो चुका है, और डिविडेंड वगैरह के न्यूज़ वगैरह तो आती रहती हैं। बिजनेस को समझिए और प्राइस लेवल को जरूर ध्यान में रखिए कि कितना प्राइस लेवल पर वो चल रहा है, कहीं ऑल टाइम हाई वगैरह का लेवल तो इधर बीच नहीं है, और क्या पिछले कुछ क्वार्टर से क्वार्टर ऑन क्वार्टर बहुत तेजी से तो स्टॉक नहीं बढ़ रहा है, तो वहां पर रिलैक्स आने की संभावना वहां पर ज्यादा होती है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आई होप Britannia पर यह अपडेट आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you so much friends.